Sushmita Sen की much awaited series Aarya 2 release हो चुकी है। सुष्मिता सेन ने film इंडस्ट्री में लंबे समय तक काम किया, लेकिन उन्हें फिल्मों ने अक्सर फर्नीचर की तरह ही इस्तेमाल किया। असल में टैलेंट दिखाने का मौका सुष्मिता को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ही मिला है। आर्या जो पहली series आई थी उसमें भी सुष्मिता को एक शक्तिशाली मां के रूप में दिखाया था, जो काफ़ी पसंद किया गया था, और इस series में भी वही है। series में जहां सुष्मिता सेन तीन बच्चों की मां का किरदार निभाती है, अपने बच्चों के लिए लड़ती है, वहीं series में फैमिली की प्लानिंग, प्लॉटिंग, ड्रग्स कनेक्शन सब कुछ है। आर्या एक डच series जिसका नाम पेनोजा है, उसका इंडियन अडेप्टेशन है और ये इंडियन अडेप्टेशन बनाया है डायरेक्टर राम माधवानी ने, जिन्होंने नीरजा film बनाई थी। राम माधवानी का story टेलिंग आइडिया हमेशा काम करता है, लोगों को पसंद आता है जिस तरीके से वो कहानी की परतें खोलते हैं, और यही फ्लेवर है आर्या में भी। आर्या फर्स्ट अगर लोगों ने देखी है तो उन्हें Aarya 2 भी पसंद आएगा। हालांकि कहने को ये सीक्वल है, लेकिन चीज़ें वही घटित होती है। बच्चों को लेकर इनसिक्योरिटी, ड्रग माफिया आ जाते हैं, फैमिली का षड्यंत्र इस series में भी चलता है, सब लोग अपना अपना खेल खेलते हैं और कुछ एक नए किरदार भी इस series में ऐड किए गए हैं। पिछली series में दिखाया गया था कि सुष्मिता सेन अपने पति यानी कि चंद्रचूड़ सिंह की मौत का बदला लेने के बाद इंडिया छोड़कर न्यूजीलैंड शिफ्ट हो जाती है। इस series में दिखाया गया है कि सुष्मिता सेन अपने बच्चों को लेकर फिर से इंडिया लौटती है और यहाँ लौटते ही उन पर हमला हो जाता है। कहानी बस यहीं से शुरू होती है और इसके बाद पिछली बार जो ड्रग माफिया थे रशिया के, वो फिर से आ जाते हैं और 300 करोड़ के ड्रग्स का मुद्दा वो वापस सामने आ जाता है। सुष्मिता सेन कैसे आगे बढ़ती है, कैसे अपने बच्चों की रक्षा करती है, कैसे ये षड्यंत्र सुलझाती है और माफियाओं से कैसे निपटती है, यही सब इस कहानी में बताया गया है। हम कई बार बेफिजूल की बिना कहानी वाली फिल्में देखने के लिए थिएटर में चले जाते हैं। ऐसे में वीकेंड पे घर में अगर टीवी के सामने बैठकर कोई इस तरह की series देखने को मिले तो आइडिया बुरा नहीं है। Aarya 2 को आप एंजॉय कर सकते हैं, ये series देखने लायक है। हर एक एपिसोड आपको प्रोवोक करता है अगले एपिसोड पर जाने के लिए।